सपा चीफ akhileshyadav ने utterpradesh के मुख्यमंत्री yogiadityanath के बयान पर तीखा तंज कसा है, जिसमें उन्होंने उनकी टोपी को लेकर बयान दिया था। सपा प्रमुख ने कहा कि जो उनकी पार्टी की लाल टोपी की आलोचना कर रहे हैं, उन्हें खुद भी एक टोपी की जरूरत हो सकती है। इससे पहले yogiadityanath ने कहा था कि सपा की लाल टोपी लाल है और कारनामे उसके काले हैं। इससे पहले लोकसभा चुनाव के दौरान समर्थकों से मिलने और उनके समर्थन के लिए धन्यवाद देने कन्नौज आए यादव ने अपनी पार्टी का बचाव करते हुए कहा था कि लाल रंग भावनाओं का रंग है, लाल रंग देवी दुर्गा का रंग है। आपको बता दें कि मीडिया से बातचीत करते दौरान yogiadityanath पर कटाक्ष करते हुए akhileshyadav ने कहा कि वे हमारी टोपी का दुरुपयोग कर रहे हैं, फिर भी हमारा व्यवहार बहुत अच्छा है, कम से कम हमारे बाल तो पूरे हैं, इसीलिए हम टोपी पहन रहे हैं। जिनके बाल नहीं उन्हें भी टोपी पहननी चाहिए। सपा प्रमुख ने कहा कि utterpradesh में लोकसभा चुनाव के दौरान मिली हार को मुख्यमंत्री स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं, इसीलिए इस तरह के बयान दे रहे हैं। अखिलेश ने कहा कि मुख्यमंत्री yogiadityanath utterpradesh में हार का सदमा बर्दाश्त नहीं कर पाए और इसीलिए वे इस तरह के बयान देते नजर आ रहे हैं। akhileshyadav ने बांग्लादेश में पैदा हुए हालात को लेकर yogiadityanath के बयान की आलोचना की। सपा चीफ ने कहा कि अगर उनके मन में किसी विदेशी मुद्दे को लेकर कुछ है तो उन्हें प्रधानमंत्री मोदी से बात करनी चाहिए। सच्चाई यह है कि yogiadityanath सड़कों पर अराजकता फैलाना चाहते हैं। akhileshyadav ने भारतीय जनता पार्टी पर तमाम आरोप लगाए। akhileshyadav ने यह भी कहा कि जो समाजवादी पार्टी में अस्पताल utterpradesh में बनाए गए थे, भारतीय जनता पार्टी उनको भी सही से नहीं चला पा रही है और न ही संभाल पा रही है। वहीं utterpradesh में शिक्षा व्यवस्था पूरी ध्वस्त हो चुकी है। yogiadityanath की जो सरकार है utterpradesh में, वो शिक्षा को लेकर खास तौर पर ढील ढालती हुई नजर आ रही है।